नमस्कार दोस्तों, Sharma ji Ki rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम badam ka halwa बनाएंगे और बहुत बेहतर तरीका, बिल्कुल परफेक्ट तरीका लेकर आई हूँ मैं आप सभी के लिए। तो इसके लिए हमने आधा किलो बादाम लिया है और badam ka halwa हमें जच्चा को खिलाना चाहिए। सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे बिना झंझट के बनाएंगे हम। और देखिए, आधा किलो मैंने गिन कर ही बादाम ले ली है। बादाम को अच्छे से धो लेंगे और इसे कम से कम छः से सात घंटे के लिए हमें भिगो कर रखना है। तो हमने बादाम को धो लिया है, अच्छे से पानी डाल देंगे हम इसके अंदर और छः सात घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। फिर इसके छिलके उतारेंगे हम। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो तुरंत मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए, बिल्कुल छः सात घंटे के बाद में मैंने बादाम को पूरा छील लिया है, अच्छे से साफ पानी में डाला है और अच्छे से बादाम हमारे फूल चुके हैं। तो अब हम इसे क्या करेंगे, अब हम इसे मिक्सी के जार के अंदर डालकर इसका बारीक पेस्ट बनाएंगे। बादाम का पेस्ट जल्दी बनता नहीं है तो हमें थोड़ा-थोड़ा पानी का यूज़ कर कर इसे अच्छे से पेस्ट बनाना है हमें, क्योंकि बादाम के ये जो हम बादाम पीसेंगे इसके अंदर दूध बिल्कुल भी नहीं डालना है हमें। तो देखिए, ये मैंने कढ़ाई ली है, आप निर्लेप की ही कढ़ाई ले क्योंकि नॉन स्टिक कढ़ाई के अंदर जल्दी भुन जाएगा। और ये मैंने इसके अंदर बिल्कुल बढ़िया वाला घर का प्योर शुद्ध देसी घी डाला है। तो घी डालना पहले कढ़ाई के अंदर ज़रूरी है। आप ये छोटे-छोटे टिप्स है पर बहुत ही यूज़ होने वाले हैं आपके। तो मैंने ये जो देसी घी लिया है, अब हम इसे मेल्ट करने रख देंगे। देखिए, पूरा घी को मैंने थोड़ा मेल्ट कर लिया है। लगभग आधा किलो बादाम के लिए चार सौ ग्राम घी लग जाता है। तो अब ये जो पेस्ट है, काफ़ी पानी डालना पड़ा है मुझे इसके अंदर और फिर ये बारीक पेस्ट बना है। तो इसी तरह का गाढ़ा पेस्ट बनाइए आप। और अब हमें क्या करना है, बिल्कुल लाजवाब टिप्स है ये। ये हमने इसे जैसे मेल्ट किया हुआ घी के अंदर हमें यहाँ बादाम का पेस्ट डालना है और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो बारी बारी कर कर हम पूरी बादाम को पीस लेंगे। और badam ka halwa बनाते समय जिस तरह से हम दाल का हलवा बनाते हैं तो हमें गिनकर ही सामग्री लेनी चाहिए। तो उसी तरह से बादाम के हलवे के अंदर भी हमें थोड़ी गिनकर अगर हम घी ले लें तो बहुत बढ़िया होगा। बादाम हमने पूरे आधा किलो का एक पैकेट फोड़ा है मैंने और आधा किलो बादाम लिए है मैंने और इसके लिए मैंने चार सौ ग्राम ही घी लिया है। तो देखिए, अब ये जो पॉट है हमारा, अभी हम इसके अंदर और दूसरे बादाम भी डाल देंगे और बाकी के बचे हुए पूरे बादाम को हम पीस लेंगे। इससे ज़्यादा हलवा आपसे भूना नहीं जाएगा और या फिर बड़ी कढ़ाई लगेगी तो ज़्यादा ताकत लगेगी। तो आप इसमें, मैंने तो ये आधा किलो वाला इसके अंदर भून लिया है, आप अगर, अ, ढाई सौ ग्राम का ही भूने तो बहुत बेहतर होगा।
थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैंने इसके अंदर और इसे पीस लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमने कढ़ाई को अभी गैस के ऊपर बिल्कुल नहीं रखा है, सिर्फ घी को मेल्ट किया है, इतनी देर ही कढ़ाई को गैस पर रखा था। तो अब हम इसके अंदर है ना ये चम्मच की सहायता से पूरा अच्छे से घी को मिक्स कर लेंगे। जब हम इस तरह से बादाम को में अंदर घी मिक्स कर लेते हैं तो बादाम का हलवा हमें भूनने में काफ़ी राहत मिलती है, बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, नीचे ज़्यादा चिपकता भी नहीं है। वैसे मैंने ये नॉन स्टिक कढ़ाई ली है तो कोई चिपकने का प्रॉब्लम है नहीं, पर इसी तरह से हमें घी को मिक्स कर लेना चाहिए और इसीलिए हमें घी भी थोड़ा गिन कर ही लेना चाहिए, क्योंकि हमें अंदाज से अगर हम घी डालेंगे तो अगर कम हो गया तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसके अंदर देखिए इस तरह से घी को मिक्स करने के बाद में बादाम के हलवे के अंदर थोड़ी बाइंडिंग आना ज़रूरी होता है। तो इसके लिए हम इसके अंदर एक टीस्पून टेबल स्पून का इस्तेमाल करेंगे आटे का। तो आटा डालना ज़रूरी होता है, व्रत में खाना चाहते हैं तो आप सिंगाड़े का आटा ले सकते हैं, सिंगाड़े के बजाय राजगिरे का आटा लिए आप, क्योंकि सिंगाड़े के आटे के अंदर थोड़ी अपनी स्मेल होती है। देखिए एक इतनी छोटी चम्मच मैंने भरकर, जो दाल वाली एकदम छोटी चम्मच होती है वहाँ भरकर मोटा वाला आटा लिया है मैंने, क्योंकि हम डिलीवरी, अगर आपके घर में भी किसी की डिलीवरी हो तो मोटे आटे का ही थोड़ा इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा। तो हमने ये बादाम का हलवा देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया था और अब हम लगातार फुल गैस के ऊपर मैं इसे चलाऊंगी, क्योंकि नॉन स्टिक कढ़ाई है तो ज़्यादा चिपकेगा तो नहीं नीचे और तुरंत थोड़ा सीख जाएगा। लगभग इस आधे किलो बादाम के हलवे के लिए भूनने के लिए फुल गैस पर आधा घंटा लगने वाला है। तो अब हम इसके अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे, चलाते चलाते हमें इसे भून लेना है। तो हम जब हमें इसे जब तक भूनना है, जब तक कि ये घी छोड़कर घी छोड़कर ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है। और जब हम इसे भूनते हैं इस तरह से, तो हमें जब जच्चा को अभी ये बादाम का हलवा देना चाहिए, सर्दियों का मौसम हो चाहे बारिश का मौसम हो, सिर्फ गर्मी के दिनों में आप इसे थोड़ी इसकी क्वांटिटी कम कर दीजिए, वरना जच्चा के लिए बादाम का हलवा सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और सुबह यहाँ आपको बादाम का हलवा सुबह देना है जच्चा को पाँच बजे, और अगर आप भी खाना चाहते हैं तो भी आप इसे पाँच बजे खाएं सुबह। तो आज मैं आपके लिए बताने वाले हूँ कि सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे गर्मा गर्म बादाम का हलवा पाँच मिनट में कैसे बनाया जाए। तो इसकी रेसिपी लेकर आई हूँ मैं आप सभी के लिए। तो रोज़ रोज़ की झंझट नहीं होगी तो पाँच बजे सब खाने के लिए रेडी होंगे। रोज़ रोज़ की झंझट होती है तो फिर सभी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है, तो फिर रोज़ रोज़ सुबह पाँच बजे बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो इसके लिए आज हम क्या करेंगे, इस तरह से बादाम को भून कर रख लेंगे और फिर जब मॉर्निंग में हमें बादाम का हलवा बनाना है, थोड़ा सा ड्राई पाउडर लेंगे ये और पानी डालेंगे, शक्कर डालेंगे, थोड़ा सा घी डालेंगे आवश्यकता रही तो, और इसे इस्तेमाल करेंगे सुबह सुबह पाँच बजे। और इस बादाम के हलवे के साथ एक गिलास दूध के साथ हमें यह हलवा खाना है। बहुत ज़्यादा हलवा हमें यह नहीं खाना है, क्योंकि ज़्यादा हलवा हम खाएंगे तो अच्छी बात नहीं है, ज़्यादा जी घबराने लग जाएगा आपका। तो ज़्यादा क्वांटिटी में यह हलवा बिल्कुल भी नहीं खाया जाता है। तो देखिए अभी पैन को छोड़ने लगा है, ये जो बैटर है इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। लगातार चलाते हुए मैंने इसे भूना है, तब तक भूनूंगी मैं जब तक इसका कलर बदल ना जाए। देखिए अब काफ़ी कलर बदल गया है, फिर भी अभी हुआ नहीं है ये। बिल्कुल हमें पार्ले जी बिस्किट जैसा कलर इसका करना है। तो जब हम इसके अंदर घी कम डालते हैं तो बिल्कुल भी अच्छे से भूना नहीं जाता है ये, और अंदर गठाने सी बन जाती है। आटा इसके अंदर डालना बहुत ज़रूरी होता है। व्रत में खाना चाहते हैं तो आप राजगिरे के आटे का इस्तेमाल करें इसके अंदर, और सिंगाड़े के आटे का इस्तेमाल ना करें आप, अच्छा टेक्सचर नहीं आएगा। और अगर आप नॉर्मल खाना चाहते हैं तो इसके अंदर गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जच्चा को जब हम यह हलवा देते हैं तो उनका कभी भी सर नहीं दुखता है, और हमें देना चाहिए ये सब चीज़ें, क्योंकि जच्चा जैसा खाना खाएगी बच्चा वैसे ही दूध पिएगा और बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। तो बार बार हॉस्पिटल जाने के चक्कर से भी हम बच सकते हैं। तो क्यों ना बिल्कुल बेहतर बनाकर घर पर खाया जाए। तो देखिए अब काफ़ी मात्रा में हमारा हलवा भून गया है। तो अब हमने डाली है इसके अंदर खसखस, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आधा किलो खसखस के आधा किलो बादाम के अंदर मैंने लगभग 100 ग्राम खसखस डाली है। अब खसखस भी भून जाएगी, क्योंकि पा, पानी काफ़ी सूख गया है हमारे हलवे के अंदर का, ड्राई हो गया है हमारा हलवा ये। तो इसी स्टेज पर हमें इसके अंदर खसखस डालना है। खसखस से भी जच्चा को बहुत अच्छे से नींद आएगी सुबह मॉर्निंग में। जब पाँच बजे यहाँ खा लेंगे हम तो स्वस्थ रहेंगे और अच्छी नींद आएगी। जच्चा बच्चा को अच्छी जब नींद आती है तब दोनों ही स्वस्थ रहते हैं। देखिए हलवा हमारा भून चुका था, हमने निकाल लिया है और इतना सा हलवा मैंने कढ़ाई के अंदर छोड़ दिया है। अब हम इसका हलवा बनाएंगे। तो देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं थोड़ा सा गर्म पानी का इस्तेमाल किया है मैंने। पानी इसके अंदर बिल्कुल भी ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लगता है, तो थोड़ा पानी ज़्यादा डालकर अच्छे से उबलने दूंगी मैं इस हलवे को। और बस हमें तुरंत सुबह क्या करना है, डिब्बे के अंदर यह हलवा निकाल कर रख देना है। एयरटाइट कंटेनर में फ्रिज में रख दीजिए आप। और रोज़ सुबह थोड़ा दो तीन टीस्पून लेकर थोड़ा सा आधा ग्लास पानी डालकर एक दो चम्मच शक्कर डालकर हम इसे तैयार कर सकते हैं। सुबह मॉर्निंग में सुबह सुबह सिर्फ पाँच बजे आप इसे खा सकते हैं। जच्चा को एक गिलास दूध के साथ में या थोड़ा सा हलवा खाने को दे और उन्हें फिर फिर से सुला दे तो अच्छी नींद आएगी, बच्चा जच्चा सब स्वस्थ रहेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा हलवा बनकर तैयार हो रहा है। काफ़ी थोड़ा पकने दिया है मैंने इसे ताकि बादाम अच्छे से फूल जाए। देखिए कितना बेहतर हलवा बनकर तैयार हो गया है। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।